जय हिंद मित्रों। तो भाई नेचुरल वेजिटेशन, फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ में अभी तक हमने जो है types of forest and classification को देख लिया है। अब हम फर्दर आगे चलते हैं और देखते हैं कि भाई नेचुरल वेजिटेशन, फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ में क्या-क्या पूछा जाता है। ठीक है, तो भाई सबसे पहले कुछ फैक्चुअल चीज़ों को कवर करेंगे, that is forest cover in India. ठीक है, फॉरेस्ट कवर से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि फॉरेस्ट कवर होता क्या है। फॉरेस्ट कवर का मतलब होता है एक ऐसा एरिया जो नोटिफाइड किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, नोटिफाइड किया गया है प्लस उसको रिकॉर्ड भी किया गया है, ठीक है, कि भाई ये जो एरिया है ये हमारा फॉरेस्ट लैंड है, ऐसा सरकार ने कहा है। ठीक है, अब ये जरूरी नहीं है कि इस एरिया में आपके ट्रीज हो या ना हो, सरकार ने कह दिया तो कह दिया भाई ये जंगल है तो है। ठीक है, तो ये किस चीज पे बेस्ड होता है? ये बेस्ड होता है हमारा स्टेट रेवेन्यू डिपार्टमेंट के असेसमेंट के ऊपर। लेकिन ये भाई कोई जितना आपको, अ, इम्प्रैक्टिकल दिख रहा है उतना है नहीं। ठीक है, देखो होता क्या है कि सबसे पहले एक टर्म आता है आपका actual forest cover. Actual forest cover से नाम से पता चल रहा होगा भाई असली फॉरेस्ट कवर। तो एक्चुअल फॉरेस्ट कवर आपका वो एरिया होता है जो ऐसे ट्रीज ने या फिर फॉरेस्ट ने कवर कर रखा हो जिनकी कैनोपी होती है, यानी कि जिन पेड़ों की ऐसे बड़े-बड़े ऐसे पेड़ होते हैं, बचपन में बनाते थे ना, इस तरह के पेड़ होते हैं, ऐसे पेड़ जिनकी एक प्रॉपर कैनोपी होती है, ऐसे फॉरेस्ट एरिया को हम एक्चुअल फॉरेस्ट कवर कहते हैं। ठीक है, ये किस चीज पे बेस्ड होता है? ये हमारे एरियल फोटोग्राफ्स पे बेस्ड होता है, प्लस इसके साथ साथ जो हमारी सैटेलाइट इमेजेस होती हैं उनके द्वारा ये बेस्ड रहता है। अब I S F R 2019 की रिपोर्ट के द्वारा, यानी कि इंडियन स्टेट फॉरेस्ट की रिपोर्ट के द्वारा 19 रिपोर्ट के हिसाब से, आ, अभी तो 23 की रिपोर्ट भी आ गई है, लेकिन ये भी काफी हद तक रिलेवेंट है। ठीक है, इसके हिसाब से टोटल जो फॉरेस्ट कवर है हमारे देश में वो कितना है, वो है सात सौ बारह दो सौ उनचास स्क्वायर किलोमीटर। इतना एरिया हमारा फॉरेस्ट के अंदर में आता है, यानी कि इसको हम काउंट करते हैं 21.67% of the total geographical area. हमारा जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है उसमें से 21.67% जो है वो आता है हमारा फॉरेस्ट कवर के अंदर। ठीक है, अब अगर हम फॉरेस्ट प्लस ट्रीज दोनों को काउंट कर लें, अभी हमने सिर्फ फॉरेस्ट का देखा, अगर हम दोनों को कवर कर रहे हैं तो हमारा टोटल एरिया आता है 80.73 million square, sorry hectare, million hectare इतना आता है। या फिर इसको हम टोटल कह लें तो ये आ जाता है 24.56% of the total geographical area. अकेला फॉरेस्ट फॉरेस्ट का 21% और फॉरेस्ट प्लस ट्रीज का आ जाता है आपका 24.56%।
अब इसमें अगर हम ये देखें कि भाई किस स्टेट के पास सबसे ज्यादा फॉरेस्ट का कवर है, तो भाई एक स्टेट आता है बहुत हरा भरा दिख रहा है, that is Madhya Pradesh, ठीक है। फर्स्ट रैंक पर भाई मध्य प्रदेश आता है, उसका लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर है सतहत्तर हजार बयासी, सॉरी सात हजार सात सौ बयासी किलोमीटर स्क्वायर, इतना है हमारे एमपी का, ठीक है। इसके बाद भाई आता है दूसरा हरा भरा, that is Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh का है छियासठ हजार, तो सॉरी ये सात लाख था, ठीक है, छियासठ हजार, वही मैं सोच रहा इतना कम कैसे यार, छियासठ हजार छह सौ अड़सठ किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है, इतना हमारा अरुणाचल प्रदेश का आता है, ठीक है। और उसके बाद भाई आता है छत्तीसगढ़ थर्ड रैंक पे, थर्ड रैंक पे आ जाता है भाई हमारा fifty five six one one, है ना, छत्तीसगढ़ का आ जाता है fifty five six one one kilometre square. तो भाई ये आपकी रैंकिंग है, इस रैंकिंग को देख लेना, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मध्य प्रदेश के पास लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर है, सबसे ज्यादा जंगल जो मध्य प्रदेश के पास है। एक और दूसरा टर्म आता है कि भाई परसेंटेज, अगर हम इस टर्म में देखें कि भाई टोटल ज्योग्राफिकल एरिया किसी भी स्टेट का कितना है और उसके रिस्पेक्ट में उनके पास में फॉरेस्ट एरिया कितना है, है ना, मतलब कि उनका खुद का एरिया कितना है और उसके बाद उस एरिया में उनका फॉरेस्ट का एरिया कितना है, अगर उसकी परसेंटेज की बात करें तो भाई उस पर सबसे हाईएस्ट रैंकिंग आती है मिजोरम की। मिजोरम की कितनी रैंकिंग आती है? मिजोरम के पास में पिचासी पॉइंट इकतालीस one percent, four one percent, ठीक है। मिजोरम के पूरे एरिया में से पिचासी परसेंट जो एरिया है वो उनका फॉरेस्ट का एरिया है। और सेकंड नंबर पे आता है अरुणाचल प्रदेश, यानी कि seventy nine point sixty three percent. Arunachal Pradesh के टोटल एरिया में से नवासी परसेंट पॉइंट तिरसठ, नवासी पॉइंट तिरसठ परसेंट जो है भाई वो उनका टोटल फॉरेस्ट का आता है। और फिर आता है भाई हमारा मेघालय। मेघालय जो है भाई इनके पास में छिहत्तर पॉइंट तैंतीस परसेंट है टोटल इनका जो एरिया है वो फॉरेस्ट की कैटेगरी में आता है, ठीक है। ये सबसे हाईएस्ट वाले हो गए। अब अगर हम लोएस्ट की बात करें तो भाई लोएस्ट में आता है भाई आपका हरियाणा। हरियाणा में आपका हरियाणा के टोटल एरिया में से सिर्फ तीन परसेंट यानी कि three point sixty two percent जो है वो उनका फॉरेस्ट में आता है। लेकिन इसमें निराश होने की बात नहीं है, निराश होने की बात इसलिए नहीं है क्योंकि देखो दो चीजें आती हैं। पहला आता है प्लेन्स, यानी कि खेती कहाँ की जाती है, यानी कि नेट सोन एरिया, ये मैंने आपको पढ़ाया था एग्रीकल्चर वाले में। अगर नेट सोन एरिया की बात करें तो 80 से पिचासी परसेंट हरियाणा और पंजाब की जो जमीनें हैं टोटल उनकी जमीनों में से 80 से पिचासी परसेंट एरिया पे खेती होती है, यानी कि इनका एनएसए बहुत हाई है, लेकिन इनका फॉरेस्ट कवर काफी कम है। सिमिलरली ये जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स है आपके अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम वगैरह, इनका फॉरेस्ट कवर बहुत ज्यादा हाई है, लेकिन इनका जो नेट सोन एरिया है वो काफी कम है। तो किसी ना किसी में किसी ना किसी को ज्यादा या कम लगा रहता है, ठीक है। उसके बाद हरियाणा के बाद में भाई पंजाब आता है। पंजाब का जो थ्री पॉइंट आपका कितना है पंजाब का, थ्री पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है, पंजाब नहीं तो इस हिसाब से तो भाई पंजाब को सबसे ज़्यादा होना चाहिए, सबसे मतलब कम होना चाहिए। तो पंजाब का 3.67 परसेंट आ जाता है। उसके बाद भाई हमारा राजस्थान आ जाता है, राजस्थान का आता है 4.86 परसेंट, ठीक है। तो भाई इनकी जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया में से नहीं नहीं, नहीं अच्छा इसको हम उल्टा काउंट कर रहे हैं ना, हाँ सबसे कम से काउंट कर रहे हैं। तो भाई सबसे पहली रैंकिंग पे नीचे से आ जाता हरियाणा, फिर पंजाब और फिर आ जाता भाई हमारा राजस्थान, ठीक है। तो इन लोगों के पास सिर्फ इतना ही फॉरेस्ट कवर है। तो सीधी सी बात है, जो आपकी हिली और माउंटेनियस स्टेट्स हैं उनका जो परसेंटेज ऑफ एरिया है फॉरेस्ट के अंदर वाला वो ज्यादा है, जबकि जो मैदानी इलाके हैं, हमारे प्लेन्स वाले इलाके हैं, इनके पास में जो फॉरेस्ट कवर है वो काफी कम है, ठीक है। अब एक और टर्म आता है कि भाई ऐसे फाइव स्टेट्स के बारे में बात, बात बताइए, यानी कि टॉप फाइव स्टेट्स की बात आप कीजिए जो स्टेट्स ने एक मैक्सिमम फॉरेस्ट कवर एरिया में इंक्रीज दिखाया है ना, लगातार जिनका फॉरेस्ट एरिया बढ़ता जा रहा है। तो भाई इसमें सबसे पहला हमारा आ जाता है कर्नाटक, बारह सात किलोमीटर स्क्वायर बढ़ोतरी हुई है। फिर आ जाता है आंध्र प्रदेश, इन्होंने 990 किलोमीटर स्क्वायर बढ़ोतरी की है। इसके बाद आ जाता है केरल, 823 किलोमीटर स्क्वायर। केरल के बाद में आ जाता है तेलंगाना, तेलंगाना ने किया भाई 433 और उसके बाद में आ जाता है भाई हमारा उड़ीसा, that is 346 square kilometre. ये इन्होंने क्या किया, ये इन्होंने टोटल बढ़ोतरी की है, ठीक है। अब हमारे देश के 15 स्टेट्स प्लस यूटीज, इनके पास में हमारी देश के फॉरेस्ट कवर का 33% एरिया अंडर में आ जाता है, ठीक है। इंडिया के पास जैसे मैंने आपको बताया सात सौ बारह दो सौ उनचास, सॉरी सात सौ बारह दो सौ उनचास स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है, है ना, वो फॉरेस्ट में आता है, यानी कि 21.67% of the geographic area of the country, ठीक। और फिर मैंने आपको मैंग्रोव के बारे में बताया, तो मैंग्रोव का जो भाई डेटा है वो सेपरेटली रिकॉर्ड किया जाता है और टोटल मैंग्रोव जो कवर है, टोटल मैंग्रोव कवर हमारे देश में आ रहा है तकरीबन उनचास सौ पचहत्तर स्क्वायर किलोमीटर के आसपास, इतना हमारा टोटल मैंग्रोव कवर आ रहा है। इंक्रीज कितना देखा जा रहा है इसमें, इसमें इंक्रीज भी हमारा आ रहा है 54 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। 54 स्क्वायर किलोमीटर का जो कवर है वो ईयर बाई ईयर हमें देखने को मिल रहा है, यानी कि थोड़ा थोड़ा इंक्रीज देखने को मिल रहा है। और अगर हम पेनिनसुलर इंडिया की बात करें, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से नीचे की बात करें, तो पेनिनसुलर इंडिया जो है, पेनिनसुलर इंडिया में इंडिया का 57% जो फॉरेस्ट कवर है वो आ जाता है। बाकी का जो आपका आता है वही 43% वो आ जाता है बाकी के अपर एरियाज, ठीक है। हिमालयन जो रीजन है भाई हमारा, ये पूरा हिमालयन रीजन है। अगर हम इसकी बात करते हैं तो सेकंड लार्जेस्ट फॉरेस्ट एरिया इनके पास आ जाता है तकरीबन 12.5 12.5 परसेंट जो फॉरेस्ट एरिया है वो भाई टोटल फॉरेस्ट एरिया हमारे देश का हिमालयन रीजन में आ जाता है। ईस्टर्न घाट्स हो गए जो, वेस्टर्न घाट्स हो गए, इनके पास में 12.5 परसेंट ईच आ जाता है, ठीक है। साढ़े बारह परसेंट जो फॉरेस्ट एरिया है ये इन दोनों के पास में आ, नहीं नहीं सॉरी टेन परसेंट आता भाई, साढ़े बारह तो हिमाचल हिमाचल के पास था। टेन परसेंट वही हमारा ईस्टर्न घाट्स और वेस्टर्न घाट्स दोनों के पास अलग अलग से आ जाता है, जबकि जो गैंगेटिक प्लेन है इनके पास मात्र पाँच परसेंट का फॉरेस्ट कवर देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये एक ओवरऑल डेटा था हमारे देश के फॉरेस्ट कवर। तो भाई हम बात कर रहे थे शुरू में कि भाई एरिया अंडर फॉरेस्ट कवर है ना, तो area under actual forest cover, जो एक्चुअल फॉरेस्ट कवर वाला एरिया होता है वो आपका एरिया क्लासिफाइड एज फॉरेस्ट उससे अलग होता है। एरिया क्लासिफाइड फॉरेस्ट मतलब जिसको सरकार ने घोषित किया है, और area under actual forest cover मतलब जो एक्चुअली में ऐसे पेड़ों से भरा हुआ है जिसमें ऐसी पेड़ों की छांव बनती है, ठीक है। तो ये एरिया गवर्नमेंट ने आइडेंटिफाई किया है, डिमार्केटेड किया है कि भाई यहाँ पर हम फॉरेस्ट की ग्रोथ करें, यहाँ पर सुटेबल कंडीशंस है, यहाँ पर हम पेड़ लगाएँगे और फॉरेस्ट जो है उनकी ग्रोथ करेंगे, ठीक। तो आ, हाँ ये हो गया भाई हमारा। तो हमारा जो टोटल डेटा है जैसे 24.39 परसेंट जो हमारा टोटल फॉरेस्ट कवर है है ना, हमारी टोटल रिपोर्टिंग एरिया में 24 परसेंट के आसपास हमारा फॉरेस्ट कवर है। तो इंडिया जैसी ट्रॉपिकल कंट्री के लिए सुटेबल नहीं है, एटलीस्ट 33 परसेंट यानी कि जो पासिंग मार्क्स होते हैं उतना तो हमारे पास में जो टोटल लैंड है हमारा जंगल के अंदर में होना चाहिए। बहुत सारी ट्री प्लांटेशन, बहुत सारी एक्टिविटीज करनी पड़ेंगी, है ना, पेड़ों को बचाना पड़ेगा, जमीन पे और ज़्यादा खेती करनी पड़ेगी, पेड़ लगाने पड़ेंगे, ये सब करना पड़ेगा, तब जाके हमारा जो एरिया है वो 33 परसेंट तक पहुंचेगा। अभी तकरीबन आठ दस परसेंट अब पीछे चल रहा है और 33 परसेंट भी मिनिमम है कि भाई इतना तो होना चाहिए एक सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए, लेकिन हमारे पास उतना भी नहीं है। कोई बात नहीं, करेंगे। नेक्स्ट आ जाते हैं भाई नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी पे। तो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी क्या है? नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी सबसे पहले 1952 में आई थी, तब से तीन चार बार आ चुकी है। इसमें फॉरेस्ट को आपकी चार कैटेगरीज में डाला गया। कौन कौन सी कैटेगरीज में? पहले थे भाई आपके प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, ठीक है। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट जो है वो हमारे देश की फिजिकल प्लस क्लाइमेटिक नीड्स के लिए बहुत जरूरी माने गए। सेकंड नंबर पे थे भी हमारे नेशनल फॉरेस्ट। नेशनल फॉरेस्ट जो है वो हमारे देश की इकोनॉमिक नीड्स के लिए काफी ज्यादा जरूरी माने गए। और थर्ड नंबर पे आए हमारे गाँव के यानी कि विलेज फॉरेस्ट। ये गाँव के आसपास की जो फ्यूल हो गया प्लस जो लोगों की डोमेस्टिक नीड्स हो गई है ना, उन सब के लिए काफी ज्यादा जरूरी माने गए। और फोर्थ में आए हमारे ट्री लैंड।
Tree lands में बेसिकली ऐसे एरियाज डिमार्केट किए गए कि जहां के लिए पॉलिसीज बनाई है। ये पॉलिसीज क्या करेंगी? ये पॉलिसीज आपके वन महोत्सव मनाएंगी, ठीक है। इन पॉलिसीज में वन महोत्सव पे ज्यादा जोर दिया गया कि वन महोत्सव मनाए जाए, ट्री प्लांटेशन किया जाए, खासकर आपका जुलाई और अगस्त के महीनों में जब हमारा मानसून आ जाता है, जो प्लांट्स की ग्रोथ के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। तो ये 1952 की नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी में एक चीज डिटरमाइन की गई। फिर फर्दर किस किस तरह की वही फॉरेस्ट्री इंडिया में होती है, मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड होती है, लेकिन हम इंडिया के पर्सपेक्टिव में पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले आते हैं भाई हमारी सोशल फॉरेस्ट्री। सोशल फॉरेस्ट्री का मतलब होता है कि ऐसे फॉरेस्ट यानी कि ऐसे ट्रीज जिनको क्या किया गया है, जिनको प्लांट किया गया है लोगों के द्वारा, planted by people of a society. किसी भी सोसाइटी के लोगों ने, किसी भी सोसाइटी मतलब ये जो नोएडा और दिल्ली एनसीआर या बाकी जगह सोसाइटीज नहीं, एक पूरी कम्युनिटी, ठीक है, फॉरेस्ट प्लांटेड बाय पीपल, जो भाई लोगों ने, गांव कस्बों के लोगों ने या फिर ऐसे लोगों ने बहुत मात्रा में ऐसे बड़े-बड़े पेड़ लगाए हैं, ये शायद यूकेलिप्टस के पेड़ हैं, है ना, ऐसे बड़े-बड़े पेड़ लगाए हैं। और इस तरह की, अ, फॉरेस्ट्री को क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है भाई of the people, for the people, लोगों से, लोगों के द्वारा, लोगों के लिए, एंड बाय द पीपल। लोग ही लगाते हैं, खुद के लिए लगाते हैं, उनके द्वारा ही सब कुछ होता है। मेन ऑब्जेक्टिव सोशल फॉरेस्ट्री का होता है कि जो ट्रेडिशनल फॉरेस्ट हैं, है ना, जहां पर जो डोमेस्टिक नीड्स जिनसे पूरी की जाती हैं, फ्यूल के लिए चीज़ें पूरी की जाती हैं, घास वगैरह काट के लाई जाती है, आ, फल फ्रूट्स लिए जाते हैं, पत्तियां वगैरह ली जाती हैं, टिम्बर लिया जाता है, तो उन पे जो प्रेशर है वो कम किया जा सके, है ना। ऐसे जो फॉरेस्ट अगर आप खुद से लगा रहे हैं तो दस बारह दस साल में वो मैच्योर हो जाते हैं, फिर वहां से आप चारे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, टिम्बर का यूज भी ले सकते हैं, और उसके साथ साथ घास वगैरह जो जानवरों को खिलानी होती है उसका यूज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सोशल फॉरेस्ट्री के दो टाइप होते हैं, एक होती है एग्रो, एग्रो फॉरेस्ट्री, ठीक है, जो क्या करती है, जो आपकी कम्युनिटी फॉरेस्ट्री का ही एक टाइप होती है, और दूसरी होती है एग्रो, आ, नहीं एक सेकेंड, हाँ, एग्रो फॉरेस्ट्री होती है जो आपकी हार्डकोर कम्युनिटी फॉरेस्ट्री के साथ में डील, डील करती है, मतलब वो आपकी सोशल फॉरेस्ट्री का ही एक टाइप है। और दूसरी भाई आपकी होती है एग्रो फॉरेस्ट्री, इसमें आपकी कमर्शियल और नॉन कमर्शियल आ जाती है, एक आ जाती है कमर्शियल और दूसरी आ जाती है नॉन कमर्शियल, ठीक है। ये दो तरह की आ जाती है, कमर्शियल फार्म फॉरेस्ट्री और नॉन कमर्शियल फार्म फॉरेस्ट्री। पहले हम बात करते हैं एग्रो यानी कि कम्युनिटी फॉरेस्ट्री की बात करें तो एक कम्युनिटी फॉरेस्ट्री में क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया था कम्युनिटी फॉरेस्ट्री आपका जो है ये सोशल फॉरेस्ट्री का ही एक टाइप होता है, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है कि भाई जो कम्युनिटी लैंड्स होते हैं, जो भाई आपके गांव के या फिर इस तरह के लोगों की जो जमीनें होती हैं, उनकी खुद की प्राइवेट नहीं, पंचायत की जमीन जैसे हो गई है ना, तो कम्युनिटी जो लैंड्स होते हैं उन पे एक ऑब्जेक्टिव सेट किया जाता है कि पूरी कम्युनिटी के लिए यहाँ पर प्लांटेशन किया जाए, है ना, पेड़ लगाए जाएँगे। तो ये जो प्लांट्स और सीडलिंग्स होती हैं इनको प्रोवाइड किया जाता है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट्स के जरिए, या फिर गवर्नमेंट्स वगैरह होती है वो अलग-अलग चैनल्स के माध्यम से इनको प्लांट्स और सीडलिंग्स वगैरह प्रोवाइड कराते हैं। तो ये जो प्लांटेड ट्रीज होती हैं इनकी प्रोटेक्शन का जिम्मा भी जो है वो उस पूरी कम्युनिटी का इंटायरली हो जाता है, है ना। जैसे कि मान लीजिए किसी पंचायत को दिया गया है तो उस पंचायत को पूरा जिम्मा हो जाता है। और कौन-कौन से स्टेट्स है जहाँ पर ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रही है, तो भाई गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, केरल, ठीक है, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तराखंड और यूपी, ये कुछ स्टेट्स हैं जहाँ पर कम्युनिटी फॉरेस्ट्री बहुत ज़्यादा पॉपुलर रही है। वहीं दूसरी तरफ एग्रो फॉरेस्ट्री मैंने आपको बताई थी, तो एग्रो फॉरेस्ट्री में बेसिकली क्या होता है, ये एक सस्टेनेबल मैनेजमेंट होता है लैंड का, यानी कि लैंड का सस्टेनेबल मैनेजमेंट होता है जिसमें आपकी जो ओवरऑल प्रोडक्शन होती है जमीन की उसको बढ़ाया जाता है अलग-अलग तरीकों से। इसमें आपकी एग्रीकल्चर के लिए जो क्रॉप है, एग्रीकल्चर क्रॉप्स है, वो भी शामिल रहती है, ठीक है। इसके साथ साथ आपकी ट्री क्रॉप्स हैं वो भी शामिल रहती है। मतलब यहाँ जैसे आप देख रहे हो यहाँ फसल बो दी, यहाँ पर लाइन सफाई क्या कर दिया, आपके पेड़ लगा दिए, तो एग्रीकल्चर क्रॉप्स भी हैं, ट्री क्रॉप्स भी हैं, इसके साथ साथ एनिमल्स को भी वहाँ फार्म पे पाला जा रहा है, ठीक है। और आपकी बहुत सारी मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस अप्लाई की जा रही है जिससे आपकी जो लोकल पॉपुलेशन के कल्चरल पैटर्न्स है उनको सस्टेन किया जा सकता है। तो एग्रो फॉरेस्ट्री भी अगर देखा जाए तो आपकी एक तरह की ये सोशल फॉरेस्ट्री ही होती है, लेकिन इसमें क्या होता है भाई, इसमें इंडिविजुअल फार्मर्स होते हैं वो खुद की जमीन पे चीजों को प्रैक्टिस करते हैं। इंडिविजुअल फार्मर्स होते हैं, जनरली रिच फार्मर्स होते हैं। इंडिविजुअल फार्मर्स क्या करते हैं, अपनी खुद की जमीनों पे ट्री फार्मिंग करते हैं, बड़े-बड़े पेड़ लगाते हैं, ठीक है, ट्री फार्मिंग करते हैं। और इसके साथ साथ चारे के लिए अलग से आपके जो फॉडर प्लांट्स होते हैं उनको उगाते हैं, फॉडर प्लांट्स उगा लिए, ठीक है, बड़ी बड़ी घासें हो गई जो चारे के लिए जाती हैं उनको उगा लिया, कुछ लेग्यूम्स आपकी क्रॉप्स वगैरह होती हैं उनको उगा लिया जाता है खुद के लैंड, ठीक है। तो एग्रो फॉरेस्ट्री में क्या होता है, जो आपका लैंड होता है उसको आपका जो ट्रीज होती हैं बेसिकली उसको एक क्रॉप की तरह कंसिडर किया जाता है। ये जो ट्री क्रॉप्स आपकी उगाई हैं इनको एक क्रॉप्स की तरह कंसिडर किया गया है जो आपकी 10 से 12 साल में मैच्योर हो जाएँगी, है ना। और ये क्रॉप कॉम्बिनेशन का ही एक पार्ट होता है। तो फार्मर क्या करता है, अपने डिग्रेडेड लैंड को, यानी कि जनरली ऐसे लैंड को जो उसने छोड़ रखा है, उस लैंड को दोबारा यूज में लाने के लिए क्या करता है, उसको दोबारा यूज में लाने के लिए ऐसे ट्रीज का प्लांटेशन करता है जो डोमेस्टिक या फिर कमर्शियल यूज के लिए यूज किए जा सकते हैं। हो सकता है उसके खुद के कंजप्शन के लिए यूज किए जा रहे हो, या फिर हो सकता है कि वो उसको कमर्शियली यूज करना चाह रहा है।
तो जनरली एग्रो फॉरेस्ट्री में आपके बिग फार्मर्स भी आ जाते हैं, स्मॉल फार्मर्स भी, दोनों आ जाते हैं। लेकिन आ, ये बेसिकली करता है क्या, ये एक एडिशनल इनकम देता है फार्मर्स को, उनकी ओवरऑल इनकम को बढ़ाता है, उनके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाता है, उनको एम्प्लॉयमेंट देता है ऐसे सीजन्स में जब आपकी क्रॉप्स वगैरह नहीं उग रही होती है ना, उस टाइम पे भाई आपके फल वगैरह फूल वगैरह उग रहे होते हैं और 10 से 12 साल या फिर 6 से 10 साल के अंदर वो मैच्योर हो जाते हैं प्लांटेशन के बाद से, और फिर उसके बाद में उनको हार्वेस्ट कर लिया जाता है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ठीक है। तो ये थी आपकी एग्रो फॉरेस्ट्री। अब एग्रो फॉरेस्ट्री आपकी कहाँ कहाँ पर पॉपुलर है भाई? आपकी एग्रो फॉरेस्ट्री आंध्र प्रदेश में पॉपुलर है, ठीक है, बिहार में पॉपुलर है, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, केरल, पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड और यूपी, यहाँ बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। मेन स्पीसीज कौन कौन सी होती है भाई आपकी मेन यूसेज? एक तो होती है सफेदा, जिसको कहा जाता है यूकेलिप्टस, हमारे स्कूल में लगा करती थी एपीएस ग्वालियर में, तो उसके पत्ते जब हम घिस के ना उसको विक्स की तरह <laughs> सूंघा करते थे, नशे नहीं करते थे लेकिन उसमें से विक्स जैसी स्मेल आती थी, ठीक है। तो यूकेलिप्टस आपने बड़े बड़े पेड़ देखेंगे सफेदा के, इनको उगाया जाता है, ठीक है। और इसके साथ साथ होते हैं भाई हमारे पोपलर और कैसुरनाज, ये सब उगाए जाते हैं, ठीक है। अब इनका क्या इस्तेमाल किया जाता है? इनको फ्यूल के लिए इस्तेमाल किया जाता है, फ्यूल वुड के लिए यूज किया जाता है, इनको प्लाई बनाने के लिए यूज किया जाता है, पेपर के लिए इनको यूज किया जाता है और पल्प के मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी इनको यूज किया जाता है, हाँ माचिस के लिए भी, मैच इंडस्ट्रीज के लिए भी इनको यूज किया जाता है। तो एग्रो फॉरेस्ट्री में आपकी बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, मैंने आपको बताया एग्री सिल्वी कल्चर आ जाता है, सिल्वी पास्टल सिस्टम आ जाता है, मेडिसिनल प्लांट्स आ जाते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ जनरली मैंने आपको बताया कि भाई जो हमारे डिग्रेडेड लैंड होते हैं फार्मर उन्हीं को यूज करते हैं, उन्हीं पर ट्रीज को प्लांट करते हैं डोमेस्टिक या फिर कल्चरल यूज के लिए। तो ओवरऑल देखा जाए तो एग्रो फॉरेस्ट्री ने आपके पिग फार्मर्स को ज़्यादा बेनिफिट किया है, क्योंकि उनके पास में ज़्यादा ज़मीनें होती हैं। जो हमारे स्मॉल फार्मर्स होते हैं या मार्जिनल फार्मर्स होते हैं उनके पास इतनी बड़ी ज़मीनें नहीं होती हैं कि वो इतने बड़े प्लांट्स को, इतनी बड़ी मतलब एरिया उनके पास इतना नहीं रहता है कि जिसको वो अलग से निकाल सकें एक प्रॉपर यूज़ के लिए, ट्री के प्लांटेशन के फर्दर यूजेस के लिए वो अलग से निकाल सकें, ऐसी ज़मीन उनके पास नहीं होती। नेक्स्ट आ जाता भाई हमारे वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज, है ना। अब प्रॉपर एकदम हार्डकोर वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज की बात करेंगे तो देखो भाई वर्ल्ड में 15 लाख स्पीसीज हैं एनिमल्स की, इंडिया में इसका आ जाता है इक्यासी हजार दो सौ इक्यावन, यानी कि वर्ल्ड की 6.7% स्पीसीज आ जाती हैं इंडिया, ठीक है। इंडिया को हमने 6 जू जियोग्राफिक एरियाज में बांटा हुआ है इस पर्पस के लिए। 6 जू जियोग्राफिक एरियाज हैं आप। पहला आपका आ जाता है हिमालयन रीजन, हिमालयन के बाद में हमारा आ जाता है नदर्न प्लेन्स, मैदानी इलाके, इंडो गैंगेटिक वाला। फिर उसके बाद आ जाता है थार डेजर्ट, फिर आपका पेनिनसुलर प्लेटू आ जाता है। पेनिनसुलर प्लेटू के बाद में हमारे आ जाते हैं मालाबार कोस्ट, और मालाबार कोस्ट के बाद में आता है नीलगिरीज। ये आपके छह एरियाज हैं जिनको हमने क्या किया है, इंडिया को छह जू ज्योग्राफिक एरियाज में डिवाइड किया है। राइटिंग पे बहुत वर्क करना पड़ेगा मुझे। तो भाई वाइल्ड लाइफ कंजर्व करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एक्ट पास किया जो काफी एक माइलस्टोन एक्ट माना जाता है। इसको कहते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972। इसको उन्होंने पास किया। उसके बाद में एक और एक्ट आया भाई हमारा, national biological diversity act, biological diversity act 2002। ये इंश्योर करने के लिए था कि भाई जो हमारी प्रोटेक्टेड और थ्रेटन्ड स्पीसीज हैं उनके प्रॉपर प्रोटेक्शन के लिए, उनके हैबिटेट्स के प्रोटेक्शन के लिए भाई हमारी क्या है, कुछ नई नई चीजें लागू की जाए। फिर उसके बाद में कुछ ऐसे एनिमल्स थे जिनको क्लासिफाई किया गया, ठीक है, जिनको क्लासिफाई किया गया इंडेंजर्ड स्पीसीज के अंदर में कि भाई ये जो है ये खतरे में है। तो ऐसी इंडेंजर्ड स्पीसीज के को बचाने के लिए आपके अलग-अलग प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया गया। लाइक आपका सबसे पहले आया प्रोजेक्ट टाइगर, ये कब आया? ये आया 1973 में। फिर हमारा आया प्रोजेक्ट क्रोकोडाइल, ये आया crocodile breeding project, sorry crocodile breeding project आया 1975 में। फिर हमारा आया राइनोसोरस प्रोजेक्ट, ये आता है 1987 में। और फिर आता है स्नो लेपर्ड। ये मैं आपको इसलिए ऑर्डर में बता रहा हूँ क्योंकि ये हमसे पूछा जाता है, आपसे आ, इनके एस्टेब्लिशमेंट के ऑर्डर में पूछा जाता है, ठीक है। हाँ, स्नो लेपर्ड और प्रोजेक्ट एलिफेंट ये दोनों एक साथ आए थे, एक ही ईयर में आए थे। तो ये आए थे भाई हमारे 1992 में, ठीक है। तो ये आपके प्रोजेक्ट जो है लॉन्च किए गए हैं, इनके ऑर्डर आप लोगों को याद रखना चाहिए क्योंकि इनका इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर आपसे जनरली पूछा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया भाई हमारा। अब इसके बाद मैं आपको एक बेसिक आइडिया देता हूं भाई कि देखो सबसे पहले भाई ये जो वन हॉर्न राइनोसोरस है, वन हॉर्न राइनोसोरस, ये आपके इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट मैमल आता है, है ना, सेकंड लार्जेस्ट मैमल की कैटेगरी में आता है। और एक टाइम तक यानी कि कुछ पचास, साठ, सत्तर साल पहले ये आपको पूरे इंडो इंडो गैंगेटिक प्लेन में मिलता था, यानी कि राजस्थान तक ये आपको पाया जाता था, लेकिन इनका जो शिकार काफी हुआ तो ड्रास्टिकली इनके नंबर में काफी ज्यादा डिक्रीज हो गया। और अब हमारे देश में पंद्रह सौ से भी कम जो है गैंडे बचे हुए हैं, वो असम, वेस्ट बंगाल और यूपी के कुछ लोकेशंस तक ही सीमित है। अब इनको स्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन दी गई है, खासकर आपकी दो सेंचुरीज जानी जाती है इनके लिए, एक तो आती है काजीरंगा और दूसरी आती है मानस, है ना। काजीरंगा और मानस सेंचुरीज है भाई असम की, और जल्दापारा भी आती है भाई, हाँ जल्दापारा, जल्दापारा सेंचुरी आती है वेस्ट बंगाल की, ठीक है। तो ये जो आपकी सेंचुरीज है इनको प्रोटेक्शन देती है। उसके बाद में सेकंड आता है भाई हमारा अरना, अरना यानी कि वाइल्ड बफेलो, जंगली भैंस, ठीक है, ये असम में पाई जाती है, प्लस ये आपकी बस्तर में पाई जाती है छत्तीसगढ़ में। फिर नेक्स्ट आते भाई हमारा गौर, गौर यानी कि इंडियन बाइसन, ये आपका पाया जाता है, ये लार्जेस्ट एग्जिस्टिंग बोवाइन है जो आपके अमेरिका वगैरह में भी, यूएसए वगैरह में भी पाया जाता है, और इंडिया में सेंट्रल इंडिया के फॉरेस्ट में पाया जाता है, ठीक है। फिर हमारे बेयर्स आ जाते हैं, बेयर आ जाते हैं लाइक ब्राउन, ब्लैक और स्लॉथ बेयर, ठीक। ये जो बेयर है ये आपके हाई एल्टीट्यूड में पाए जाते हैं नॉर्थ वेस्टर्न और सेंट्रल हिमालयाज में। फिर उसके बाद में हमारा याक आ जाता है, इसको हम ऑक्स भी बोलते हैं, ऑफ द स्नो, ठीक है। ये आपका लद्दाख वगैरह में यूज किया जाता है ट्रांसपोर्टेशन के पर्पज के लिए काफी ज्यादा। और फिर हमारा यहाँ आता है स्टैग यानी कि बारहसिंगा, ये असम, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के एरियाज में पाया जाता है। अब आगे बात होगी भाई बायोस्फीयर रिजर्व्स, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व्स क्या होते हैं भाई? बायोस्फीयर रिजर्व्स आपके ऐसे एरियाज होते हैं, बड़े-बड़े वाइड स्प्रेड एरियाज होते हैं बायोडाइवर्सिटी के, ठीक है, जहां पर क्या होता है भाई, जहां पर फ्लोरा और फोना यानी कि पेड़ पौधों और जानवरों दोनों को प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक है। ऐसे एरियाज आपके बायोस्फीयर रिजर्व्स कहलाते हैं। तो देखो बायोस्फीयर की सिंपल सी मीनिंग होती है, हम सबको पता है कि भाई जहां पर वाटर, लैंड, ठीक है, एटमॉस्फेयर और हमारे जो लाइफ है प्लेनेट पे, ये सब जहाँ इंटरेक्ट करते हैं उस स्फीयर को हम क्या बोलते हैं, उस स्फीयर को हम बोलते हैं बायोस्फीयर। और रिजर्व का मतलब क्या है? रिजर्व का मतलब एक ऐसी जगह या फिर एक, एक ऐसा एरिया, एक ऐसा एरिया हमने क्या किया है, उसको डिजिग्नेट किया है, ठीक है, कि भाई ये जो एरिया है ना, इस एरिया में हम एक बैलेंस बनाएंगे कंजर्वेशन के बीच में और सस्टेनेबल यूज के बीच में, ठीक है। तो अब ये जो बायोस्फीयर रिजर्व्स होते हैं इनके अंदर हम एक या फिर एक से ज्यादा नेशनल पार्क डाल सकते हैं, ठीक है, इवन सेंचुरीज भी इनके अंदर में हम डाल सकते हैं। इसको आपको इस तरह समझना है कि भाई अगर ये हमारा एक बड़ा सा बायोस्फीयर रिजर्व है तो उसके अंदर एक हमारा नेशनल पार्क आ गया, एक दूसरा नेशनल पार्क आ गया, ठीक है, तीसरा आ गया, मतलब कई सारे इसके अंदर नेशनल पार्क भी आ सकते हैं, इसके अंदर कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आ सकती है, इस तरह के बहुत सारे एरियाज इसके अंदर हो सकते हैं। यहाँ पर जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो भी फ्लरिश करते हैं रिजर्व की बाउंड्री के अंदर में, लाइक फ्लोरा, फौना या फिर ह्यूमन कम्युनिटीज भी जो इनके अंदर रहती हैं, उनको भी प्रोटेक्ट किया जाता है। तो इसी में आएगा भाई हमारा M A B. M A B का मतलब होता है man and biosphere programme. Bio, जैसे मैंने आपको बताया था कि भाई बायोस्फीयर रिजर्व जो होते हैं भाई हमारे, वो टेरेस्ट्रियल प्लस कोस्टल, ये दोनों तरह के इकोसिस्टम्स जो होते हैं उनको बचाने के लिए डिजिग्नेट किए जाते हैं। इन्हें इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया जाता है within the framework of UNESCO, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization के फ्रेमवर्क के अंडर में एक प्रोग्राम बनाया है, man and the biosphere programme, M A B, ठीक है। तो वही इसके अंदर में इन रिजर्व्स को रिकॉग्नाइज किया गया है। तो ये जो रिजर्व्स है ना, इनको एक minimal set of standards follow करने पड़ेंगे, एक minimal set of standards criteria इनको फॉलो करने पड़ेंगे ताकि इनको जो है world network of M A B यानी कि world network of biosphere reserve में शामिल किया जा सके, ठीक है। ये जो रिजर्व्स होते हैं ये बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल के साथ साथ कल्चरल डाइवर्सिटी के लिए भी जाने जाते हैं और इनके अंदर में एक्सेप्शनली कुछ फीचर्स होते हैं, ठीक है। ये प्रोग्राम आपका 1971 में लॉन्च किया गया था। यूनेस्को का जो एमएबी प्रोग्राम है, इंटर गवर्नमेंटल साइंटिफिक प्रोग्राम है, ठीक है, इंटर गवर्नमेंटल है, यानी कि एक से ज्यादा गवर्नमेंट्स को क्या करता है, शामिल करता है। इंटर गवर्नमेंटल साइंटिफिक प्रोग्राम है कि भाई एक साइंटिफिक बेसिस बनाया जाए ताकि लोग और जो उनके आसपास का एनवायरनमेंट है उसके बीच में एक साइंटिफिक बेसिस बना के उसको इम्प्रूव किया जा सके, ठीक है। इंडिया में ये प्रोग्राम 1986 में स्टार्ट किया गया था और अभी तक 18 जो साइट्स है भाई हमारी, 18 साइट्स को आपका बायोस्फीयर रिजर्व की कैटेगरी में डाला जा सकता है, ठीक है। अब बायोस्फीयर रिजर्व का स्ट्रक्चर क्या हो, तो देखो भाई, सबसे पहले हमारा आता है कोर एरिया। ये जो कोर एरिया होता है ना, ये most protected of the bio area रहता है, यानी कि सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन इस एरिया को दी जाती है, ठीक है, मोस्ट प्रोटेक्टेड एरिया। यहाँ पर आपकी जो लोकल यानी कि एंडेमिक प्लांट्स और एनिमल्स हैं वो पाए जाते हैं, उनके साथ में कोई छेड़खानी नहीं की जाती, ठीक है। कोर जोन प्रोटेक्टेड रीजन होता है, लाइक यहाँ पर कोई नेशनल पार्क भी हो सकता था, ये कोर जोन आपका नेशनल पार्क हो सकता था, या फिर ये कोई आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी हो सकती थी, या फिर कोई और प्रोटेक्टेड या रेगुलेटेड एरिया हो सकता था। मोस्टली ये सब रहता है भाई वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन 1972 का एक्ट है ना, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो 1972 का है उसके अंडर में इनको प्रोटेक्ट किया जाता है और यहाँ पर कोई भी ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं होता, कोई भी आदमियों की या औरतों की गतिविधि जो होती है वो नहीं होती, यानी कि इंसानों की कोई भी गतिविधि यहाँ पर अलाउ नहीं की जाती है, अ, किसी भी काम के लिए, ठीक है। इसको वैसे का वैसे छोड़ा जाता है। नेक्स्ट दूसरा आ रहा एरिया आता है हमारा बफर जोन। बफर जोन हमारा ये सेकंड वाला एरिया रहता है, ये एक शील्ड की तरह काम करता है, ठीक है। बफर जोन क्या करता है, हमारा कोर जोन को सराउंड करके रखता है और यहाँ पर जो एक्टिविटीज होती हैं वो मैनेज की जाती है ताकि कोर जो भाई हमारा एरिया है ये अपनी प्रॉपर कंडीशन में रह सके, तो बफर जोन के अंदर में एक्टिविटीज को मैनेज किया जाता है, ठीक है, ताकि कोर जोन अपने नेचुरल वे में रह सके। यहाँ पर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, लाइक रिस्टोरेशन के लिए एक्टिविटीज की जाती हैं, टूरिज्म, अ, भी किया जाता है लेकिन एक लिमिटेड वे में, लाइक जंगल सफारी वगैरह, है ना। फिशिंग एक्टिविटीज भी अलाउ होती हैं, जानवरों को भी आप चरा सकते हैं और ये सब चीज़ें परमिटेड होती है ताकि कोर जोन पे ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े, ठीक है। तो ये होता है बफर जोन का काम। और फिर उसके बाद आता है भाई हमारा ट्रांजिशन जोन। ये जो सबसे लास्ट वाला जोन है ये हमारा होता है transition zone. Transition zone outer most part होता है बायोस्फीयर रिजर्व का, ठीक है। ये वो जोन होता है जहां पर ह्यूमन वेंचर्स और कंजर्वेशन, इन दोनों के बीच में एक मैनेजमेंट बिठाया जा सके, इन दोनों के बीच में एक बैलेंस बनाया जा सके, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है भाई, यहाँ पर सेटलमेंट्स भी होते हैं, यानी कि यहाँ पर लोगों के गांव वगैरह भी होते हैं, लोग वगैरह रहते भी हैं, ठीक है। मैनेज्ड फॉरेस्ट वगैरह भी होते हैं, यानी कि यहाँ पर कुछ आपके जो कम्युनिटी फॉरेस्ट वगैरह हैं वो सब भी होते हैं। ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पर रिक्रिएशन एक्टिविटीज होती हैं, एडवेंचरस एक्टिविटीज होती हैं और कुछ आपकी इकोनॉमिकल एक्टिविटीज भी इन एरियाज में की जा सकती हैं, ठीक है। तो ये तीन जोन होते हैं भाई आपके biosphere reserve. Now back to MAB biosphere, uh, reserve. देखो देश में हमारे 18 के करीब biosphere reserve, total biosphere reserve है भाई 18, लेकिन एमएबी के अंडर में जो डिजिग्नेटेड है वो है सिर्फ 12, ठीक है। सिर्फ 12 आपके, अ, बायोस्फीयर रिजर्व्स है जिनको हमने एमएबी के अंडर में इंटरनेशनली, अ, रिकॉग्नाइज किया गया। तो भाई इसमें कौन कौन से आ जाते हैं भाई, इसमें हमारे आ जाते हैं, देखो सबसे पहले हमारा आ गया सुंदरबन, साल 2001 में इसको डिजिग्नेट किया गया था, वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है। उसके बाद आपका आ जाता है सिमलीपाल उड़ीसा में, ये 2009 में, ठीक है। फिर उसके बाद तो पचमढ़ी आ जाता है, पचमढ़ी भी 2009 में हुआ था, मध्य प्रदेश में आ जाता है। फिर आ जाता है आपका नौकरेक, नौकरेक आपका आ जाता है मेघालय में, इसको भी 2009 में किया गया था।
ठीक है। और उससे पहले नीलगिरी आ जाता है, नीलगिरी आ जाएगा भाई हमारा तमिलनाडु में, और इसको किया गया था टू ट्रिपल जीरो सन 2000, ठीक है। फिर नंदा देवी भाई हमारा, नंदा देवी को उत्तराखंड में है, ये 2004 में किया गया था, ठीक है। Gulf of Mannar biosphere reserve आ जाता है तमिलनाडु में, इसको भी 2001 में किया गया। फिर उसके बाद में ग्रेट निकोबार आ जाता है, इसको किया गया था भाई हमारा 2013 में, ग्रेट निकोबार में आ जाता है। और 2012 में किया गया था अचानकमार अमरकंटक को, छत्तीसगढ़ में आता, ठीक है। 2016 में अगस्त्यमलाई को किया गया था, अगस्त्यमलाई आपका केरल और तमिलनाडु में ज्वाइंटली पड़ता है, 2016 में किया गया था इसे। और फिर उसमें 2018 में आया था आपका कंचनजंगा, कंचनजंगा आ जाता है, ये हमारा आ जाता है नॉर्थ और वेस्ट सिक्किम में आ जाता है, तो ये आया था 2018। और सबसे लेटेस्ट है भाई हमारा पन्ना, 2020 में इसको डिजिग्नेट किया गया था, मध्य प्रदेश में लाई कर, ठीक है। तो ओवरऑल ये हमारे क्या है 12 साइट्स हैं जिनको एमएबी के तौर पर डिजिग्नेट किया गया। वहीं अगर हम ओवरऑल बायोस्फीयर रिजर्व की बात करें, जो हमारे पास में टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, तो उसमें कौन सा आ जाता है भाई, उसमें कोल्ड डेजर्ट आ जाता है हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। उसके बाद नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड का आ जाता है, ठीक है। यहाँ जितने भी सब पे स्टार लगा हुआ है ना, ये एमएबी वाले हैं। उसके बाद में आ जाता है क्या, कंचनजंगा सिक्किम का, ठीक। देहांग दिबांग आ जाता है अरुणाचल प्रदेश का। नेक्स्ट आ जाता है मानस असम का, मानस के बाद में डिब्रू साइखोवा जो आता है वो भी असम का आ जाता है। फिर उसके बाद में नौकरेक मेघालय का, ठीक है। फिर पन्ना आ जाता है भाई हमारा एमपी का, पन्ना नेशनल पार्क, ठीक है। पन्ना के बाद में पचमढ़ी जो है वो भी एमपी का आ जाता है। फिर उसके बाद में अचानकमार अमरकंटक आ जाता है भाई, ये छत्तीसगढ़ का आ जाता है, ठीक। फिर कच्छ आ जाता है गुजरात का। इसके बाद भाई हमारा सिमलीपाल, ठीक है, उड़ीसा का। उसके बाद सुंदरबन वेस्ट बंगाल, ठीक है। शेषाचलम आंध्र प्रदेश, अगस्त्यमलाई तमिलनाडु एंड केरल, ठीक। नीलगिरी तमिलनाडु एंड केरल दोनों भी आ जाते हैं। नीलगिरी को सबसे पहले वही आपका इंक्लूड किया गया था, ठीक है, first biosphere reserve in India. फिर उसके बाद में नेक्स्ट आता है भाई हमारे gulf of Mannar, gulf of Mannar आ गया तमिलनाडु में। उसके बाद ग्रेट निकोबार आ जाता है भाई बायोस्फीयर रिजर्व अंडमान और निकोबार आइलैंड के बीच में। तो टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व हमारे पास में हो गए, जिसमें से 12 जो है वो आ जाते हैं एमएबी के अंडर में। तो क्वेश्चन आपसे इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट हमें ये देखना है कि भाई कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व किस चीज के लिए फेमस है। तो देखो भाई, अगर हम नीलगिरीज की बात कर रहे हैं तो भाई यहाँ पर पाया जाता है आपका लॉयन टेल्ड मैकाक, ठीक है, ये पाया जाता है यहाँ पर। इसके साथ में नीलगिरी ताहर, एक तरह की कोट होती है, ये पाई जाती है। नंदा देवी की बात करें तो नंदा देवी में पाया जाता है हिमालयन मस्क डियर, ठीक है, और उसके साथ साथ में ये आ जाता है आपका मेनलैंड सौरो, सॉरी सौरो नहीं सैरो, और आ जाता भाई आपका हिमालयन ताहर, ये भी आपका पाया जाता है नंदा देवी। नौकरेक में, नौकरेक में वही हमारा आ जाता है red panda. Great Nicobar biosphere reserve की बात करें तो भाई यहाँ पर आता है salt water crocodile. Gulf of Mannar में वही आती है भाई हमारी डुगोंग। डुगोंग को हम समुद्री काऊ भी बोलते हैं, ये आपकी डॉल्फिन फैमिली को बिलोंग करती है, ठीक है। और उसके बाद कोरल रीफ्स यानी कि मूंगों की चट्टानें, कोरल रीफ्स भी यहाँ पाई जाती है। फिर सुंदरबंस में तो भाई हमारे रॉयल बंगाल टाइगर सबसे फेमस। नेक्स्ट मानस की बात करें तो मानस में रेड पांडा के साथ साथ आपका गोल्डन जो लंगूर है वो भी पाया जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद में सिमलीपाल की बात करें तो सिमलीपाल में रॉयल बंगाल टाइगर हो गया, वाइल्ड टाइगर हो गया, बंगाल टाइगर, एशियन एलिफेंट आ जाता है भाई हमारा। एशियन एलिफेंट के साथ में हमारा गौर आ जाता है और चौसिंघा, चौसिंघा भी आ जाता है। फिर डिब्रू साइखोवा की बात करें तो भाई यहाँ पर गोल्डन लंगूर और गोल्डन लंगूर के साथ में आ जाती है rare white winged wood duck, ये आ गई, ठीक है। तो ये अलग अलग बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं और इनकी जो भी फेमस फ्लोरा एंड फौना है उनके बारे में हमने देख लिया। नेक्स्ट आता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। तो देखो भाई सेंचुरी क्या होता है? सेंचुरी का मतलब एक, एक ऐसा एरिया जहां पर इकोलॉजिकल, फॉनल, फ्लोरल और जियोमॉर्फोलॉजिकल, नेचुरल या फिर जूलॉजिकल सिग्निफिकेंस की जो जगह होती है उनको हम बोलते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अपनी डिक्लेयर की जाती है एक स्पेशल पर्पस के लिए कि भाई हमें जो वाइल्ड लाइफ है या फिर एनवायरनमेंट है उनको प्रोटेक्ट करना है, ठीक है, या फिर हमें क्या करना है, उनको प्रोपोगेट करना है, यानी कि उनको फैलाना है, उनको प्रोटेक्ट करना है, प्रोपोगेट करना है, या फिर उनको डेवलप करना है। इस पर्पस के लिए आपकी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती है वो बनाई जाती हैं। सेंचुरी के अंदर जो लोग रहते हैं उनके सर्टेन राइट्स को परमिट किया जाता है, ठीक है। सर्टेन राइट जो लोग अंदर गांव रहते हैं, जो कम्युनिटीज रहती हैं, उनके राइट्स को परमिट किया जाता है कि आप लकड़ी काट के ला सकते हैं, आप ये कर सकते हैं, आप वो कर सकते हैं, इस तरह की चीजें रहती हैं, ठीक है। फिर जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट था, wild life protection act of 1972, जो काफी बार वही हमारा अमेंड होता रहता है, उस एक्ट ने ये बोला था कि भाई किसी भी सर्टेन एरिया को अगर आपको डिक्लेयर करना है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है। अगर स्टेट गवर्नमेंट को लगता है कि कोई भी जगह आपकी ecological, faunal, floral, geomorphological, natural, zoological या फिर कोई भी और सिग्निफिकेंस की है, तो स्टेट गवर्नमेंट किसी भी स्पेसिफिक एरिया को वाइल्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित कर सकती है। ठीक है, ओल्डेस्ट आपकी जो बर्ड सेंचुरी है वो कौन सी है भाई? वो है हमारी विथंगल। विथंगल बर्ड सेंचुरी है जो चेन्नई तमिलनाडु के पास में है, इसको 1796 में डिजिग्नेट यानी कि बनाया गया था। ये बाकी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं ये आपको मैप पे स्पॉट करनी पड़ेगी, आपको बैठना पड़ेगा, आपको एटलस खोलनी पड़ेगी और आपको सारे ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं इनको देखना पड़ेगा कि भाई कौन सी किस स्टेट में लाई कर दी है। ये काम आपको करना पड़ेगा, ये मैं आपको नहीं पढ़ा सकता। ये सिंपल सा आप मैप पे स्पॉट करने वाला काम, ठीक है। तो ये काम करके रखना क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। आपसे बहुत सारे मैच the following में रैंडम क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए जाते हैं, उनको कोई खास पैटर्न नहीं है। हालाँकि वो करंट अफेयर से रिलेटेड रहते हैं लेकिन फिर भी कोई खास पैटर्न फॉलो नहीं करते। Next olive ridley, olive ridley इसलिए खास शामिल किया गया है क्योंकि हर बार कोई ना कोई क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाता है जनरली, तब से मैं एग्जाम दे रहा हूँ तब से। तो इसमें सबसे पहले आती है गहिरमाथा मैरीन सेंचुरी, इससे अभी एफकेट में भी एक क्वेश्चन आया था, ठीक है। गहिरमाथा जो है भाई आपका, ये एक मास नेस्टिंग स्पॉट है। मास नेस्टिंग स्पॉट है किसका भाई? इंडियन ओशन में गहिरमाथा जो है आपका मास नेस्टिंग स्पॉट है और ये ओनली टर्टल सेंचुरी है उड़ीसा के अंदर में, ठीक है। ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट नेस्टिंग बीच है ऑलिव रिडली सी टर्टल्स का। ऑलिव रिडली सी टर्टल्स आते हैं, उनका लार्जेस्ट क्या है? उनका लार्जेस्ट नेस्टिंग बीच है, वर्ल्ड लार्जेस्ट नेस्टिंग बीच, ठीक। तो ये जो ऑलिव रिडली सी टर्टल है, ये क्या है ना, ये टर्टल होते हैं कार्निवोरस, मतलब ये मांस भक्षण करते हैं, ठीक है। और इनका जो नाम है, ये इनके ऊपर के जो ऑलिव कलर का जो कैरा स्पेस है उससे उनको नाम मिलता है। ऑलिव रिडले टर्टल्स मिलियंस की संख्या में उड़ीसा के कोस्ट पर हर साल आते हैं तीन रिवर्स के माउथ पर। कौन कौन सी? धमारा, पारादीप और सॉरी धमारा, देवी रिवर और ऋषिकुल्या, ठीक है। पारादीप तो पोर्ट है भाई यहाँ पे। तो धमारा, देवी और ऋषिकुल्या जो भाई हमारी रिवर्स है, इन रिवर्स ये क्या करती है, ये आपके डेल्टास फॉर्म करती है। तो इन रिवर्स के जो बीचेस हैं यहाँ पर ये मिलियंस की संख्या में आते हैं हर साल और अंडे देते हैं, ठीक है। और उसको ये मतलब ये मास नेस्टिंग स्पॉट है। तो ये जो स्पीसीज है ना, इसको वल्नरेबल की कैटेगरी में रखा गया है, किसके द्वारा? I U C N red list के द्वारा, ठीक है। और इसको अपेंडिक्स वन के आ, क्या बोलते हैं अंडर रखा गया है साइट्स में, ठीक है। और शेड्यूल वन के हिसाब से इसको रखा गया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर। पाँच स्पीसीज है भाई सी टर्टल्स की जो इंडियन कोस्टल वाटर्स और उनकी रीजन्स में जनरली पाई जाती हैं। पहला तो भाई हमारा ऑलिव रिडली हो गए, सी टर्टल्स हो गए। उसके बाद में दूसरा जो है उसका नाम है भाई हमारा, मैं आपको ठीक है, हाँ, एक तो भाई हमारा ऑलिव रिडले हो गया, ठीक है। दूसरों का नाम, दूसरे का नाम है green turtle, green turtle. Green turtle के बाद में हमारा आता है हॉक्सबिल, हॉक्सबिल टर्टल। उसके बाद में आता है लॉगर हेड, ठीक है। लॉगर हेड के बाद में आता है लेदर बैक। ये आपकी पाँच वैरायटीज हैं जो इंडियन ओशन के कोस्टल वाटर्स में आती हैं, यहाँ पर यहाँ पर आके विचरण करती हैं। अब लॉगर हेड के अलावा ये जो बाकी आपकी चार वैरायटीज हैं ये क्या करती हैं, ये इंडियन कोस्ट पे मास नेस्टिंग करती हैं। इसके अलावा लॉगर हेड भाई अपनी कहीं और जाके करती है, ठीक है। लेकिन ये चारों की चारों जो आपकी स्पीसीज है वो यहीं पर आके करती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर उसके बाद नेशनल पार्क्स की बात करते हैं भाई इंडिया में, तो अभी हमने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की बात की थी, उसके बाद नेशनल पार्क आ जाते हैं। नेशनल पार्क आपके वो रीजन्स होते हैं जहाँ पर ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। अगर हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के साथ इनको कंपेयर करें तो इनके ऊपर ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। इनकी जो बाउंड्रीज होती हैं वो फिक्स्ड होती हैं, वो डिफाइंड होती हैं, ठीक है। इसके साथ साथ कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी यहाँ पर अलाउ नहीं होती है, कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी इनके अंदर में अलाउ नहीं होती है। नेशनल पार्क्स को I U C N category two protected areas में काउंट किया जाता है, कैटेगरी टू प्रोटेक्टेड एरियाज में इनको काउंट किया जाता है। इंडिया का फर्स्ट नेशनल पार्क जो है वो 1936 में एस्टेब्लिश किया गया था और उसको नाम दिया गया था भाई, उसको नाम दिया गया था हेली, ठीक है। लेकिन बाद में उसका नाम जो है बदल के रख दिया। 1936 में इंडिया का पहला पहला नेशनल पार्क आया था हेली नेशनल पार्क, उसको नाम बाद में कर दिया गया Jim Corbett national park of Uttarakhand. 1970 के आसपास इंडिया के पास में सिर्फ पाँच नेशनल पार्क थे, लेकिन फिर इंडिया ने वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट लगाया और फिर प्रोजेक्ट टाइगर भी इंट्रोड्यूस किया। तो ऐसी कुछ आपकी स्पीसीज वगैरह है उनके प्रोटेक्शन के लिए, उनके हैबिटेट्स के प्रोटेक्शन के लिए चीजों को डिजिग्नेट किया गया। तो अगर हम लार्जेस्ट नेशनल पार्क की बात करें तो भाई लार्जेस्ट नेशनल पार्क हमारा आ जाता है हेमिस, लद्दाख के अंदर। स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क आ जाता है भाई हमारा South Button Island park. South Button कहाँ है भाई? ये रहा South Button. South Button Island national park है अंडमान और निकोबार में। इसके बाद फर्स्ट मेरीन नेशनल पार्क आ जाता है भाई हमारा कच्छ के अंदर, ठीक है। गुजरात में हमारा Gulf of Kutch national park जो है वो आ जाता है फर्स्ट मेरीन की कैटेगरी में। और फ्लोटिंग नेशनल पार्क भाई हमारा आ जाता है मणिपुर के अंदर में, ठीक है। कहाँ है भाई? हाँ, केबुल लमजाओ। केबुल लमजाओ जो है नेशनल पार्क हमारा फर्स्ट फ्लोटिंग नेशनल पार्क।
अब ये बाकी नेशनल पार्क्स हैं, ये भी आपको स्पॉट करने हैं, इनके नाम आपको याद रखने हैं एंड then आपको कभी भी मैच द फॉलोइंग में पूछे जा सकते हैं। फिर आता भाई हमारा प्रोटेक्टेड एरियाज। तो देखो भाई प्रोटेक्टेड एरियाज वो रीजन्स होते हैं या फिर वो जोन्स होते हैं, रीजन्स या फिर जोन्स, ठीक है, कहाँ के, लैंड के या फिर सी के, जिनको सर्टेन लेवल की प्रोटेक्शन दी जाती है उनकी बायोडाइवर्सिटी और सोशल एनवायरमेंटल वैल्यूज को बचाने के लिए। इन एरियाज में ह्यूमन इंटरवेंशन और उनका एक्सप्लोइटेशन होता है बहुत ही ज्यादा लिमिटेड। अलग-अलग तरह के प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं, उनको प्रोटेक्शन अलग तरह की दी जाती है, लाइक नेशनल पार्क्स हो गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो गई, मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज हो गए, कम्युनिटी रिजर्व्स हो गए। अगर प्रोटेक्शन की बात करें तो सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन मिलती है नेशनल पार्क, उसके बाद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को मिलती है, फिर आपके रिजर्व्ड फॉरेस्ट आते हैं और फिर उसका प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट आते हैं, ठीक है, ये कुछ इनका ऑर्डर होता है। अब इनसे रिलेटेड एक body that is national board for national board for wildlife, ठीक है, national board for wildlife है आपका भाई। ये क्या करता है, ये एक पॉलिसी फ्रेमवर्क बना के रखता है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के लिए इंडिया में। इसके चेयरमैन होते हैं भाई हमारे पीएम, ठीक है, जो पीएम होते हैं वो इसके चेयरमैन होते हैं। तो एनबीडब्ल्यूएल क्या करता है, national board of wildlife का काम क्या है, ये एक आपकी स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि इसको आ, क्या बोलते हैं, एक बाद में एक्ट लाके इस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। कौन सा एक्ट लेके लाया गया था भाई हमारा, कोई वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसका जो रोल होता है वो एडवाइजरी होता है भाई, इसका रोल एडवाइजरी होता है, मतलब कि इनकी जो पॉलिसीज वगैरह बनती है वो मैंडेटरी नहीं होती, सेंट्रल गवर्नमेंट को ये एडवाइस करते हैं पॉलिसीज वगैरह बनाने के लिए, ऐसे मेजर्स अपनाने के लिए जिससे वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन किया जा सके। नेक्स्ट हम आते हैं top 10 largest national parks of India पर और उनकी खासियत के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे भाई हेमिस की। हेमिस आपका जो है इसको 1981 में बनाया गया था, लद्दाख में है ये, और ये आपका स्नो लेपर्ड्स के लिए जाना जाता है। उसके बाद में आपका डेजर्ट नेशनल पार्क आ जाता है भाई राजस्थान में भाई, ठीक है, राजस्थान में हमारा डेजर्ट नेशनल पार्क आ जाता है। ये किस लिए जाना जाता है, इसको बेसिकली बनाया गया था 1981 में, इसको भी बनाया गया था, और इसको जाना जाता है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए। ये पक्षी होता है भाई ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक। उसके बाद में भाई हमारा सिमलीपाल आ गया उड़ीसा में। सिमलीपाल आपका डिजिग्नेट किया गया था 1980 में, ठीक है, और यहाँ पर रॉयल बंगाल टाइगर और एशियन एलिफेंट पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट आता है भाई हमारा गंगोत्री, गंगोत्री नेशनल पार्क, ठीक है, इसको 1989 में डिजिग्नेट किया गया था और यहाँ पर गौमुख ग्लेशियर है, ठीक है, जहां से भाई गंगा माता निकलती है।
फिर उसके बाद में नेक्स्ट आता है भाई हमारा अरुणाचल प्रदेश में और इसका नाम है नमदा पाहा, नमदा पाहा, ठीक है। नमदा पाहा भाई आपका 1974 में डिजिग्नेट किया गया था और ये वहाँ की फ्लोरा एंड फौना के लिए जाना जाता है। फिर भाई ये सिक्किम का हमारा आ जाता है, इसका नाम है खंगदेनजोंगा, ठीक है। सॉरी थोड़ा मिसप्रोनाउंसिएशन हो सकता है मुझसे। 1977 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था और ये हमारी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पर शामिल है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, ठीक। फिर उसके बाद में छत्तीसगढ़ में भाई हमारा आता है गुरु घासीदास, ठीक है, गुरु घासीदास आता है संजय नेशनल पार्क। 1981 में इसी को डिजिग्नेट किया गया था और यहाँ पर आता है टाइगर। फिर उसके बाद में गिर, गिर फॉरेस्ट आपका 1965 में डिजिग्नेट किया गया था, ये आपका एशियाटिक लॉइन के लिए जाना जाता है। फिर हमारे आ जाते हैं सुंदरबन, तो भाई सुंदरबन जो है ये डेल्टा वाला इलाका है, वेस्ट बंगाल में है, ये भी आपकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट और रॉयल बंगाल टाइगर के लिए जाना जाता है, इसको 1984 में डिजिग्नेट किया गया था। फिर उसके बाद आ जाता है भाई हमारा Jim Corbett national park. Jim Corbett national park आपका फर्स्ट नेशनल पार्क है इंडिया में, 1936 में इसको हेली नेशनल पार्क के नाम से डिजिग्नेट किया गया। तो ये top 10 largest national park हैं आपके इंडिया के एरिया के हिसाब से। फिर हम बात करेंगे टाइगर रिजर्व्स की, ठीक है। तो टाइगर रिजर्व्स इंडिया में, तो टाइगर आपका नेशनल एनिमल पहले नहीं था, ठीक है। टाइगर हमारा नेशनल एनिमल बनता है कब? 1973 में। उससे पहले शेर जो हुआ करता था वो हमारा नेशनल एनिमल हुआ करता। हमारे देश में 53 टाइगर रिजर्व्स पाए जाते हैं जो प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर में आते हैं, प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर में आते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर जो है आपका, इसको एडमिनिस्टर किया जाता है एनटीसीए के द्वारा, national tiger conservation authority, NTC. NTCA आपको प्रोजेक्ट टाइगर को एडमिनिस्टर करती है, उसको देखती है। ये आपकी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है, इसको भी इस्टेब्लिश किया गया था और ये बेसिकली आपकी आती है ministry of environment forest and climate change के अंदर। कहाँ गई भाई? हाँ, ministry of environment and forest and climate change, उसके अंडर में आती है भाई ये, ठीक। 2005 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था टाइगर टास्क फोर्स की, टास्क फोर्स की रिकमेंडेशंस के बाद, ठीक है। Largest tiger reserve of India की बात करें तो भाई लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व हमारा आ जाता है नागार्जुन, नागार्जुन श्री साई सैलम, नागार्जुन श्री साई सागर, सॉरी नागार्जुन सागर साई श्री साई सैलम, ये जो है हमारा, ये हमारा लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व है इंडिया में, ठीक है। स्मॉलेस्ट की बात करें तो भाई स्मॉलेस्ट हमारा आ जाता है महाराष्ट्र के अंदर, उसका नाम है बोर। बोर जो है ये बोर नहीं करेगा लेकिन स्मॉलेस्ट है, ठीक है। इसके बाद में जो ग्लोबल टाइगर डे है वो आपका जुलाई 29 को मनाया जाता है। जुलाई 29 को हम ग्लोबल टाइगर डे मनाते हैं। ये सारे फैक्ट्स वही जरूरी हैं, है ना, एग्जाम में आते रहते हैं। तो अगेन आपका काम ये है कि भाई हमें टाइगर रिजर्व को स्पॉट करना है इस पूरे map. Next, bird sanctuaries. Bird sanctuaries आपकी वो जगह है जहाँ पर अलग-अलग स्पीसीज जो बर्ड्स की होती हैं उनको कंजर्व किया जाता है, प्लस उनके जो नेचुरल हैबिटेट्स हैं उनको भी बनाया जाता है, मतलब उनको सस्टेन किया जाता है उनके रिहेबिलिटेशन और सर्वाइवल के लिए। इसमें आपको कुछ अलग से फैक्ट्स नहीं देखते हैं, अब बस आपको you have to go through all these bird sanctuaries जो देश में हमारी, अ, लोकेटेड है, ठीक है। और फिर सबसे लास्ट में भाई हम एक छोटा सा डिफरेंस देखेंगे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया भाई बायोस्फीयर रिजर्व्स क्या होते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व्स हमारे मार्क्ड एरियाज होते हैं, यानी कि अगर ये आपका ग्रीन पूरा है, ये ग्रीन एरिया आपका क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। अब इस रिजर्व के अंदर आपके मल्टीपल वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी आ सकती हैं, आपके अलग-अलग नेशनल पार्क भी आ सकते हैं, बफर जोन्स भी आ सकते हैं, और भी बहुत सारी चीजें आ सकती हैं, ठीक है। स्पेसिफिक एरिया में आपकी कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी के लिए इनको बनाया जाता है। तीन एरिया इनके अंडर में रहते हैं, कोर रहता है, उसके बाद में बफर रहता है, और उसके बाद में रहता है भाई हमारा ट्रांजिशन जोन। ये एरियाज रहते हैं, कोई भी आउटसाइड स्पीसीज इनके अंदर में अलाउड नहीं होती है। कंजर्वेशन और रिसर्च पर्पस के लिए इनको बनाया जाता है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मैंने आपको बताया था, ये वो एरियाज होते हैं जहाँ पर इंडेंजर्ड स्पीसीज को रखा जाता है, जो भाई बाहर जिन्हें खतरा है, जिनका शिकार कर लिया जाता है, तो इंडेंजर्ड स्पीसीज को वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में रखा जाता है। यहाँ पर एक्टिविटीज बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्टेड रहती हैं, किसी तरह का अनड्यू स्ट्रेस या हार्म ऑन एनिमल्स पे या फ्लोरा एंड फौना पर नहीं पहुँचना चाहिए। ये एक नेचुरल एरिया रहता है, गवर्नमेंट के द्वारा डिक्लेयर किया जाता है, प्रोटेक्टेड किया जाता है, भाई पर्टिकुलर स्पीसीज, एक खास स्पीसीज के लिए इसको डिजिग्नेट किया जाता है। सिर्फ फौना आपका जो रहता है कंजर्व किया जाता है, कोई भी बाहर की एक्टिविटीज यहाँ पर अलाउ नहीं होती, ठीक है, ठीक है। ये आपके आते हैं प्रोटेक्टेड एरियाज के अंडर में। प्रोटेक्टेड एरियाज का मैंने ऑर्डर आप लोगों को बता ही दिया था। प्रोटेक्टेड एरियाज आपके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर में डिजिग्नेट किए जाते हैं। सबसे लास्ट में आता है भाई हमारा नेशनल पार्क। नेशनल पार्क में बहुत सारे बर्ड्स और बहुत सारी एनिमल्स दोनों ही हो सकते, ठीक है, सबको रखा जाता है भाई यहाँ पर। अब ये जो एरिया रहता है इसको सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट क्या करती है, कंजर्वेशन के पर्पज से मार्क करती है। इसका जो लैंड होता है वो गवर्नमेंट ओन करती है। इस एरिया को इंडस्ट्रियलाइजेशन, ह्यूमन एक्सप्लोइटेशन और पॉल्यूशन से बचाया जाता है, लेकिन यहाँ पर कटिंग, ग्रेजिंग और आउटसाइड की स्पीसीज वगैरह अलाउड नहीं होती, ठीक है। ये भी आपके प्रोटेक्टेड एरियाज में आता है और किसी भी एरिया को जो है डब्ल्यू एल पी के 1972 यानी कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर में प्रोटेक्टेड एरिया घोषित किया जा सकता है, ठीक है। तो भाई ये था हमारा पूरा फॉरेस्ट natural vegetation और वाइल्ड लाइफ। इसमें से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों को मैप से देखनी पड़ती है, वो आप लोगों को याद नहीं करवा सकता भाई, वो आपको खुद से करना पड़ेगा, है ना। एटलस की जो ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट, अ, एडिशन आती है ना, उसको उठाओ और उसको लगाओ भाई, दम लगा के लगाओ, ठीक है। बहुत बहुत ज़्यादा आप लोगों को इसमें हेल्प इन लेक्चर से मिलने वाली है, क्योंकि क्वेश्चंस आपके CDS, NDA और CAPF में यहीं से पूछे जाएंगे ज्योग्राफी के। इससे बाहर आपको बहुत कम क्वेश्चंस आएंगे जो पूछे जाएंगे, अदरवाइज कुछ नहीं पूछा जाएगा। इस सीरीज को अच्छे से एकदम प्यारे तरीके से सीरियस होकर फॉलो करो, जिंदगी धन्य हो जाएगी, एग्जाम निकल जाएगा। तो भाई लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, जो भी कर सकते हो करो। एंड, uh, अपने यार दोस्तों में बाकी समय भेजिए, बांटिए कि भाई these are some good lectures that you can refer to. I guess that's it for today. जय हिंद टू यू ऑल। मिलते हैं कल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ।